नमस्कार कुकुपित रमा में आप सभी का स्वागत है तो चलिए आज हम बनाते हैं बाजरा की नमकीन टेस्टी पूड़ी इसके लिए हमने ओयल लिया है ये हींग जीरा लाल मिर्च पाउडर और हमने लेसन लिया है और हरा धनिया तो चलिए हम अपने आटे को तयार करते हैं देखिए ये हमने गरम पानी लिया है हलका सा गुनगुना पानी है हमें ठंडा पानी यूज नहीं करना है तो ये देखिए हमने अपने सारे सामन को डाल लिया है इसमें आपने ये आठ से दस हरी मिर्ची लिये इसको भी इसी में क्रश कर देंगे तो ये देखिए कम से कम डेड़ चम्मच के लगबब हमें इसमें ओल डालना है अब हमें सभी को मिक्स कर देंगे अच्छे से तो ये देखिए कम पानी डालती हुए में एक सॉप्ट दूर तयार करना है तो ये देखिए कर दो में नें सॉप्ट झालती है तो ये देखिए कम झालती है तो ये देखिए कर दो हमें उन्हें में तो हम जड़ती है हम इसमें थोड़ा सा तेल लगा देंगे उपर चे देखे इतना सोफ्ट हमें लगाना है इसको तो चलिए अब हम अपनी पूड़ी बनाना शुरू करते हैं अपने आटे को अच्छे से थोड़ा सा मसल लेंगे यह देखे इस तरीके से तो देखे हम सुखे आटे से भी पूड़ी को बिल सकते हैं और यह बनाना बताते हैं, यह देखिए, अब हुम थोड़ा सा चकले पे तेल लगा łगा लेंगे और इसको बिल्कुल हलके हाथों से बेलना है पूरि को, भी हलके हाथों से बेलना है तो देखिए यह हमने पहली पूरी टेल से बेली है अब देखिए इसको हम आठे से बेलेंगे इस तरीके से इसको कर लेंगे हम देखिए देखिए कड़ाई हमारी गरम हो चुकी है बिल्कुर खल के हाथों से हम पूरी को उठाके और तेल में डाल देंगे चलिए जब तक हमारी पूरी सकती है हम दूसरी पूरी अपनी बेल लेते हैं यह देखिए कितने अच्छे से बिल रही है यह पूरी हमारी यह देखिए आप ध्यान रहे इसको हमें बहुत सॉफ्ट हाथों से बेलना है यह देखिए बहुत हलके से बिलना है यह देखिए इसको अच्छे से बिलना है अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें शियर करें सब्सक्राइब करें धन्यवाद